नमस्कार मही हुए इसके महाँ और आप देख रहे ही हिंद सिवन न्यूज एक बड़ी खबर आ रही है प्रियागराज के लाल गोपाल गन से जहां गिरे बिद्दूत प्रवाही तार की चपेट में आने से एक इवक समेथ पांच महवेशियों की मौत गरामीडों में आक्रोस जी हां आज सुबा भोर में लाल गोपाल गन के पाठा का पूरा गाउं में बिद्दूत तार गिर गया था जिसमें दोड है करंट की चपेट में आने से पांच महवेशी समेथ एक इवक की मौके पर ही मौत हो गई जबकि एक महवेशी को गरामीडों ने बचा लिया वित्दूत विभाग की लापरवाही की चलते गरामीडों में आक्रोस ब्यापता है आपको बता दें की गराम पंचायद अंध्यारी अंतरगत पाठा का पूरा गाउन निवासी सचीन उनिस्वर्स भोर में गाउं की समीपे एक खेट में सोच करने गया था जहां गिरेतार में दोड़ ही बिजली के चपेंड में आ गया जिससे उसकी मौकी पर ही मोत हो गई घटना के बाद गाउं में कोहरा मच गया मिर्तक के पिता पसंतलाल और माता धरुवहिन के शाथ भाई, लच्मल, लोकुस, करन, अनुराग, कारोरो कर बुरा हाल है घटना की जानकारी मिलते ही इस्पेक्टर नवाब गंज वाचोकी परभारी लाल गोपाल गंज मोकी पर पहुचकर डेट बाडी को अपने कपजे में लेकर पीम के लिए भेद दिया है वहीं कांग्रेशी ने तासिस पंडेवा ग्रामीडों ने बिद्दु विभाग की लाप्रवाही के लिए जेई वाए एस्डियो के खिलाब मुकदमा दर्ज करने की मांग उठाई है बिरो रिपोर्ड हिंद सेवन नियूज सुबा मुझे दूरभास से जब टेलिफोन आया कि अंधियारी ग्रामसभा पाटक के पुरवा में सचिन नामक व्यक्त को जो दलित परिबार से है उसकी जरजर तार के टूटने से मौत हो गई है सातियों मैं वहाँ पर संबेदना व्यक्त करने आया था तमाम ग्रामीर यहाँ पर है और सबसे बड़ी दुखत घटना है कि 5-5-6-6 गोवन्सों आप वहाँ पर देख सकते हैं गोवन्स जो लपट करके 440 बोल्ट पर पूरी तरीके से मृत हो गये हैं हम यह सरकार पे पूरी तरीके से लापरवाही का अरोप लगाते हैं और मैं लगातार लड़ता रहता हूं कि फापा मोविधान सबा के अंदर 89 के बाद से एक भी जरजर तारों को नहीं बदला गया है इसी तरीके आज यह पहली घटना नहीं है तमाम नसीरपुर तरगाई हैं और सब से हम यह मांग करते हैं बीबाग के जो अधिकारि जो जय हैं चज्प हैं उन पर हम कानोनी कारवाई की मांग करते हैं